दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों excel vba tutorials का ये पांचवा वीडियो है। इस वीडियो में मैं कवर करूंगा userform को। userform क्या होता है, इसकी मुख्य प्रॉपर्टीज़ और मेथड्स कौन-कौन से होते हैं, इसके मुख्य इवेंट्स कौन-कौन से होते हैं, ये सारा चीज़ मैं इसमें डिस्कस करूंगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है क्योंकि आ, जो मुख्य control है हमारे excel vba प्रोग्रामिंग का वो है फॉर्म कंट्रोल्स। इसके अलावा आने वाले वीडियोस भी मेरे बहुत इंपॉर्टेंट होंगे क्योंकि उन वीडियोस में भी मैं अलग-अलग जो जितने भी कंट्रोल्स हैं जो excel vba में हम यूज़ करते हैं उनके बारे में पूरा डिटेल डिस्कस करूंगा। तो इस वीडियो में आप बने रहिएगा एंड तक, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं एक userform इंसर्ट कर लेता हूँ। इंसर्ट मेनू में आपको क्लिक करना है। यहाँ पर देखिए ये इंसर्ट मेनू है, यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको मिलेगा userform, इसको क्लिक करना है तो आपका userform यहाँ पर इंसर्ट हो जाता है। यहाँ पर देखिए एक प्रोजेक्ट एक्सप्लोरर होता है। ये जो विंडो है प्रोजेक्ट एक्सप्लोरर है। आपके प्रोजेक्ट में जितने वर्कशीट होते हैं, जित, आ, वर्क जितने वर्कबुक होते हैं और जितने userform होते हैं, जितने मॉड्यूल्स होते हैं, वो यहाँ पर इस प्रोजेक्ट एक्सप्लोरर में दिखाई पड़ता है। प्रोजेक्ट एक्सप्लोरर यदि आप यहाँ से मैं बंद कर दूँ इसको, तो इसको ओपन करने के लिए आप ये प्रोजेक्ट एक्सप्लोरर जो यहाँ पर आइकॉन दिख रहा है उसको आप क्लिक करेंगे या control प्लस are press करेंगे तो प्रोजेक्ट एक्सप्लोरर यहाँ पर दिखाई पड़ता है। उसी तरह से प्रॉपर्टी विंडोज़, यहाँ पर देखिए ये एक प्रॉपर्टी विंडो है। ये प्रॉपर्टी विंडो को मैं यहाँ से क्लोज कर देता हूँ तो ओपन करना रहेगा, तो इसके लिए प्रॉपर्टी विंडो का आइकॉन यहाँ पर दिखाई पड़ रहा है या F4 इसका शॉर्टकट की होता है, इससे हम प्रॉपर्टी विंडो ला सकते हैं। जब भी आप काम करें excel vba में कोड विंडो पर, तो ये दोनों विंडो आपको ज़रूर दिखने चाहिए, एक प्रोजेक्ट एक्सप्लोरर और दूसरा प्रॉपर्टी विंडो। ठीक है, अब चलिए डिस्कस करते हैं फॉर्म control के बारे में। ये मैंने फॉर्म control यहाँ पर इंसर्ट कर लिया है अपने प्रोग्राम में। अब हम इसमें देखते हैं इसके मुख्य प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं, मुख्य मेथड्स क्या होते हैं, इवेंट्स क्या होते हैं। उससे पहले समझते हैं फॉर्म control है क्या। फॉर्म control हमारे एप्लीकेशन का मुख्य एलिमेंट होता है, मुख्य control होता है। ये हमारा फर्स्ट स्क्रीन होता है, हमारे एप्लीकेशन का फर्स्ट स्क्रीन होता है। यदि हम कोई यूज़र हमारे एप्लीकेशन को रन करेगा तो फर्स्ट स्क्रीन जो उसको दिखाई पड़ेगा वो userform ही होता है। दूसरी चीज़, ये दूसरे कंट्रोल्स को स्थान देता है, दूसरे control के एग्जिस्टेंस को तय करता है। यदि userform आप नहीं बनाएंगे तो दूसरा control आप बना ही नहीं सकते अपने एप्लीकेशन में। जैसे मान लो मैं कोई कमांड बटन बनाना चाहूँ तो कमांड बटन मैं बनाऊंगा कहाँ, userform के भीतर ही मैं बनाऊंगा। यदि मैं कोई टेक्स्ट बॉक्स बनाना चाहता हूँ तो userform के भीतर ही बनाऊंगा। यदि userform नहीं होगा तो अन्य कोई कंट्रोल्स को आप बना नहीं सकते, डिज़ाइन नहीं कर सकते। तो ये दूसरे कंट्रोल्स के एग्जिस्टेंस को तय करता है। तीसरी बात यह है, कि ये एक कंटेनर का काम करता है। कंटेनर मतलब दूसरे कंट्रोल्स को रखने का काम करता है, दूसरे कंट्रोल्स के घर के का, घर का काम करता है, दूसरे कंट्रोल का घर बोल सकते हैं, कंटेनर बोल सकते हैं, क्योंकि ये सभी कंट्रोल्स को होल्ड करके रखता है। जैसे आप कोई दूसरा कंट्रोल्स आप डिज़ाइन करेंगे, जैसे ये मैंने कमांड बटन डिज़ाइन कर दिया, और भी कमांड बटन, सपोज मैं यहाँ पर कोई कमांड बटन रखूँ, लेबल बॉक्स, लेबल control यहाँ पर बनाऊँ, ठीक है, यहाँ पर लिस्ट बॉक्स बनाऊँ, तो जितने भी कंट्रोल्स मैं बना रहा हूँ इन सबको रखने का काम, यानी एक कंटेनर का काम करता है userform. तो userform बहुत ही इम्पॉर्टेंट हमारा एलिमेंट है User Interface का, बहुत ही इम्पॉर्टेंट control है, ठीक है। इसकी साइज को आप यहाँ कॉर्नर से छोटा या बड़ा कर सकते हैं। ये देखिए, ये साइज यहाँ से छोटा हो रहा है और यहाँ से बड़ा होगा, ठीक है। अब हम समझते हैं इसकी मुख्य मुख्य प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं। तो प्रॉपर्टी विंडो में जाते हैं, ये प्रॉपर्टी विंडो है, यहाँ पर देखते हैं इसकी फर्स्ट प्रॉपर्टी जो है क्या है, नेम प्रॉपर्टी। सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है नेम प्रॉपर्टी। नेम प्रॉपर्टी क्या होती है, जिस नाम से हम इसको अपने कोड में एक्सेस करेंगे, जिस नाम से हम इसको अपने कोड में कॉल करेंगे, वो नेम प्रॉपर्टी के थ्रू होती है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसका नाम रख देता हूँ यू एफ फॉर्म वन। ये मेरा फॉर्म वन है तो मैंने इसका नाम रख दिया यू एफ फॉर्म वन, ठीक है। यू एफ फॉर्म वन के नाम से मैं इसको अपने कोड में कॉल कर सकता हूँ। दूसरी जो प्रॉपर्टी होती है इसकी बैक कलर प्रॉपर्टी, नाम से ही जाहिर है इसका जो बैक कलर है हम यहाँ से चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ से मैं आपको चेंज करके दिखाता हूँ। ये पैलेट पे जाते हैं और इसकी जो बैक कलर है उसको मैं चेंज कर देता हूँ, ये कलर देता हूँ। ये देखिए, इस तरह से हम इसका बैक कलर चेंज कर सकते हैं। इसकी नेक्स्ट प्रॉपर्टीज़ क्या होती है देखते हैं। ये है बॉर्डर कलर। बॉर्डर कलर को मैं यहाँ पर चेंज करता हूँ। सपोज मैं इसको ब्लू कलर कर देता हूँ और बॉर्डर स्टाइल यहाँ पर जो जीरो है इसको मेरे को वन करना पड़ेगा, तभी बॉर्डर दिखाई पड़ेगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं इसका बॉर्डर कलर क्या आता है। इसको रन करके देखते हैं तब समझ में आएगा इसका जो बॉर्डर कलर है। तो मैं इसको यहाँ से रन करता हूँ। रन करने के लिए क्या कहाँ पे जाते हैं, यहाँ पर एक रन बटन मैंने आपको बताया था, ये रन बटन है, या F5 function की प्रेस करते हैं। तो यहाँ पर मैं इस बटन को प्रेस करता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं बॉर्डर का कलर इसका ब्लू कलर में आ गया, ठीक है। तो इस तरह से हम बॉर्डर के कलर को आ, इसके चेंज कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी देखते हैं, इसकी नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या है। इसकी नेक्स्ट प्रॉपर्टी हम देखते हैं। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है कैप्शन प्रॉपर्टी। कैप्शन प्रॉपर्टी इसका टाइटल है। यहाँ पर देखिए ये जो टाइटल आपको दिख रहा है userform, इसको हम यहाँ से कैप्शन प्रॉपर्टी से सेट कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको मैं कर देता हूँ फॉर्म वन। हालांकि ये आपके एप्लीकेशन का नाम होगा, जैसे कि मान लो मैं एम्प्लॉय का रिकॉर्ड इसमें सेट कर रहा हूँ तो यहाँ पर मैं लिखूँगा एम्प्लॉय रिकॉर्ड, ठीक है, इस तरह से। ये देखिए, तो ये टाइटल होता है किसी भी फॉर्म का, हम कैप्शन प्रॉपर्टी के थ्रू उसको सेट कर सकते हैं। अब देखते हैं इसकी नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या है जो इम्पोर्टेंट है हमारे लिए, वो है इनेबल्ड प्रॉपर्टी। ठीक है, इनेबल्ड प्रॉपर्टी क्या करता है, इस फॉर्म को इनेबल्ड रखता है। इनेबल्ड यानी कि जीवित रखना, यानी कि हम उसमें काम कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर मैं बटन्स आपको, आपको दिखाई पड़ रहे हैं, ये बटन्स तभी काम करेंगे जब फॉर्म हमारा इनेबल होगा। इसको मैं रन करके आपको दिखाता हूँ एक बार फिर से। ये मैंने रन किया। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैं कुछ लिख सकता हूँ टेक्स्ट बॉक्स में, ये देखिए, ठीक है, यहाँ पर ये बटन क्लिक होता है, ये देखिए क्लिक हो रहा है। ये इसलिए हो रहा है क्योंकि हमारा फॉर्म जो है इनेबल है। ठीक है, तो यदि मैं इसको डिसेबल्ड कर दूं, यानी इनेबल्ड प्रॉपर्टी को मैं क्या कर दूं, फॉल्स कर दूं, तो इसके अंदर के कोई भी कंट्रोल्स काम नहीं करेंगे, यहाँ तक कि इस फॉर्म का जो क्लोज बटन है वो भी काम नहीं करेगा। इसको मैंने फॉल्स कर दिया। अब मैं इसको रन करता हूँ, देखिए ये मैंने इसको रन किया। अब इसमें कोई भी बटन काम नहीं करेंगे क्योंकि ये सारे डिसेबल्ड हो जाते हैं। ठीक है, यहाँ पर देखिए कोई भी control काम नहीं करेगा, यहाँ तक कि इसका जो क्लोज बटन है, इस फॉर्म का क्लोज बटन, ये भी काम नहीं करेगा। ठीक है, तो इस फॉर्म को क्लोज करने के लिए अब मुझे क्या करना पड़ेगा, अल्टर F4 दबाना पड़ेगा। अल्टर F4 के माध्यम से मैं इसको क्लोज कर सकता हूँ। ठीक है, तो एनेबल्ड प्रॉपर्टी का मतलब होता है कि फॉर्म को हम इनेबल रखना चाहते हैं या नहीं रखना चाहते। इनेबल्ड प्रॉपर्टी को मैं यहाँ पे फिर से ट्रू कर देता हूँ। ठीक है, इस तरह से। अब देखते हैं इसकी नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या है। इसकी नेक्स्ट प्रॉपर्टी है फॉन्ट प्रॉपर्टी। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है। ये हमारे userform का फॉन्ट सेट करता है। ठीक है, फॉन्ट सेट करता है, इसके साइज को सेट करता है और बोल्ड इटैलिक्स को हम सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इस बटन को क्लिक करूँगा, यहाँ से फॉन्ट डायलॉग बॉक्स ओपन होगा। ये देखिए फॉन्ट डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया। इसमें हम फॉन्ट सेट कर सकते हैं। ये देखिए ये फॉन्ट का नाम है, जो भी फॉन्ट आप रखना चाहते हैं यहाँ से रख सकते हैं। मैं इसको सपोज रखता हूँ एरियल, ये एरियल मैंने रख दिया। यहाँ पर जो फॉन्ट स्टाइल है मैं मान लो इसको कर देता हूँ नैरो बोल्ड, और इसका जो फॉन्ट का साइज है मैं इसको कर देता हूँ 14। ठीक है, और भी जो फॉन्ट में डायलॉग बॉक्स में जो रहते हैं फंक्शंस वो सारे सेट कर सकते हैं। और इसको मैं क्या कर देता हूँ, ओके कर देता हूँ। ठीक है, अब इसमें होगा क्या, तो जो जितने भी कंट्रोल्स हैं वो सारे कंट्रोल्स जो मैंने सेटिंग किया हुआ है उस कंट्रोल्स के सेटिंग्स में आ जाते हैं। जैसे मैं नया इसमें कोई भी control बनाऊंगा तो उसकी सेटिंग्स वही होगी जो मैंने वहाँ पर रखी है। जैसे मैं एक नया कमांड बटन यहाँ पर बना के आपको बताता हूँ, ये देखिए, तो यहाँ पर देखिए जो कमांड बटन मैंने बनाया उसकी जो फ़ॉन्ट सेटिंग है एरियल है, साइज इसका बड़ा है, ठीक है। जो भी सेटिंग मैंने वहाँ पर कर रखी है वो सेटिंग्स यहाँ पर अप्लाई हो जाता है, ठीक है। जो भी कंट्रोल्स मैं बनाऊंगा वही सेटिंग्स में यहाँ पर आपको दिखाई पड़ेंगे, ठीक है। तो ये होता है फ़ॉन्ट प्रॉपर्टीज़। अब देखते हैं इसकी नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है फोर कलर। फोर कलर का मतलब होता है इसके सामने का कलर। जैसे मैं इसको चेंज कर देता हूँ, मान लो इसको मैं ब्लू कलर कर देता हूँ, यहाँ पर मैंने ब्लू कलर कर दिया। अब इसमें जो भी कंट्रोल्स मैं बनाऊंगा, जैसे मैं लेबल control बनाता हूँ तो उसका जो टेक्स्ट है वो ब्लू कलर में आएगा, ये देखिए, ठीक है। यदि मैं फ्रेम control यहाँ पर डिज़ाइन करता हूँ, ये मैंने एक फ्रेम control डिज़ाइन किया, इसका जो कैप्शन है, इसका जो टाइटल है वो ब्लू कलर में आएगा। तो इनिशियली जो कलर है इसका वो चेंज हो जाता है। यदि मैं इसको चेंज कर दूँ, मान लो इसको मैं रेड कलर कर दूँ, ये मैंने येलो कलर कर देता हूँ, ये येलो कलर कर दिया। अब यहाँ पर जो मैं डिज़ाइन करूँगा तो वो येलो कलर में आने लगेगा। यहाँ पे देखिए ये मैंने लेबल, ये देखिए, ठीक है, ये मैंने फ्रेम यहाँ पर डिज़ाइन किया येलो पे। तो फोर कलर का मतलब होता है सामने का कलर, ठीक है। तो जो भी हम इसका कलर सेट करेंगे, आने वाले कंट्रोल्स के जो कैप्शन होंगे, जो टाइटल्स होंगे, वो उसी कलर में दिखाई पड़ते हैं। अब देखते हैं इसकी नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या है। इसकी नेक्स्ट प्रॉपर्टी है हाइट। तो हम यहाँ से हाइट सेट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पर हाइट इसकी कम करना चाहता हूँ तो यहाँ पर मैं 200 ले देता हूँ। देखिए इसकी हाइट यहाँ पर देख सकते हैं आप, इसकी हाइट जो है कम हो गई, ठीक है। हाइट को बढ़ाना है तो यहाँ से आप हाइट को बढ़ा सकते हैं। इसको मैं 500 कर देता हूँ, देखिए इसकी हाइट बढ़ गई, ठीक है। तो हाइट फॉर्म की हाइट को बढ़ाता है। इसके बाद इसका जो नेक्स्ट प्रॉपर्टी मैं आपको बता दूं, हाइट के साथ साथ आ, लास्ट वाली जो प्रॉपर्टी है वो विड्थ है। जिस प्रकार से हमने हाइट को सेट किया उसी प्रकार से हम यहाँ पर विड्थ को सेट कर सकते हैं। ये देखिए ये कम हो गया, ठीक है। आपको बढ़ाना है तो यहाँ पर आप बढ़ा सकते हैं 500 इस तरह से, ठीक है। तो इस तरह से हम हाइट और विड्थ को सेट कर सकते हैं, इसकी हाइट और विड्थ प्रॉपर्टी। एक चीज़ आपको ध्यान रखना है कि कोई भी चीज़, कोई भी control यहाँ से जो आप सेलेक्ट करेंगे उसी की प्रॉपर्टीज़ आपको प्रॉपर्टी विंडो में दिखाई पड़ती है, ठीक है। आपको ये बिल्कुल कंफर्म कर लेना है कि यहाँ पर आपने सही कंट्रोल्स को सेलेक्ट किया हुआ है, क्योंकि जैसे ही आप कंट्रोल्स को चेंज करते हैं, यहाँ से उसका सिलेक्शन चेंज करते हैं, तो जिस control को आपने सेलेक्ट किया है उसी control की प्रॉपर्टीज़ यहाँ पर दिखाई पड़ती है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको पहले ही कंफर्म कर लेनी है।
अब देखते हैं इसकी मुख्य प्रॉपर्टीज़ क्या है। तो इसकी मुख्य प्रॉपर्टीज़ है पिक्चर। ठीक है, पिक्चर जैसा कि नाम से ही जाहिर हो रहा है, हम इसके बैकग्राउंड में कोई भी पिक्चर सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर इस बटन को क्लिक करना है, एक ओपन डायलॉग बॉक्स आएगा जहाँ से हम अपनी पिक्चर फाइल को सेट कर सकते हैं, सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं ये वाली पिक्चर ले लेता हूँ। यहाँ पर देखिए ये वाली पिक्चर यहाँ पर सेट हो चुकी है। ठीक है, इसकी साइज को मैं थोड़ा सा और इंक्रीज कर देता हूँ, यहाँ कॉर्नर को पकड़ करके इस तरह से। ये देखिए पिक्चर यहाँ पर मैंने सेट कर दी है। ठीक है, अब पिक्चर का अलाइनमेंट अभी सेंटर में दिख पड़ रहा है हमारा पिक्चर, हम इसको अलग अलग जगह पर इसको अलाइन कर सकते हैं। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, हमको नेक्स्ट प्रॉपर्टीज़ को समझना पड़ेगा। पिक्चर प्रॉपर्टी के बाद जो नेक्स्ट प्रॉपर्टी है, इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी, वो है पिक्चर अलाइनमेंट। जो हमने पिक्चर यहाँ पर इंसर्ट किया हुआ है उसका अलाइनमेंट अभी सेंटर में है। ठीक है, मैं इसको लेफ्ट में शो करना चाहता हूँ तो ये टॉप लेफ्ट में शो हो जाएगा। ये देखिए टॉप लेफ्ट में आ गया। मैं इसको दूसरी जगह सेट करना चाहता हूँ, टॉप राइट पे करना चाहता हूँ तो ये टॉप राइट पे आ जाएगा इस तरह से। ये देखिए टॉप राइट पे आ गया। ठीक है, और भी इसकी सेटिंग्स हैं, देख सकते हैं। यहाँ पर सेंटर तो पहले ही था, बॉटम लेफ्ट तो ये बॉटम लेफ्ट में आ जाएगा। ये देखिए बॉटम लेफ्ट पे सेट हो गया। ठीक है, और इसके बाद है बॉटम राइट, तो यहाँ से बॉटम राइट में आप सेट कर सकते हैं। देखिए ये बॉटम राइट में सेट हो गया। ठीक है, इस प्रकार से हम इसका पिक्चर का जो है अलाइनमेंट सेट कर सकते हैं। मैं इसको सेंटर कर देता हूँ। ठीक है, ये हमारा अलाइनमेंट, पिक्चर का अलाइनमेंट सेंटर हो गया। इस तरह से हम अपने पिक्चर के अलाइनमेंट को सेट कर सकते हैं। अब देखते हैं इसकी नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी क्या है। तो इसकी नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है पिक्चर साइज मोड। ठीक है, पिक्चर साइड मो, साइज मोड क्या करता है, पिक्चर के साइज को तय करता है। जैसे कि अभी जो पिक्चर का साइज है तो जै जैसा उसका ओरिजिनल साइज है उसी साइज में हमको फॉर्म में वो डिस्प्ले होकर दिखाई पड़ता है। ठीक है, तो ये पहला वाला आ, इसका साइज है, साइज मोड क्लिप, जैसा क्लिप का साइज है वैसा ही आपको दिखेगा। ठीक है, और इसको जूम करना चाहते हैं तो ये थोड़ा सा जूम हो जाएगा, यहाँ पर थोड़ा सा इसका साइज जो है बड़ा हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद एक सबसे इम्पॉर्टेंट जो इसकी प्रॉपर्टीज़ है पिक्चर की प्रॉपर्टीज़, वो हम देखते हैं क्या है। तो वो है स्ट्रेच मोड। यहाँ पर ये जो स्ट्रेच मोड है, साइज मोड स्ट्रेच, ये क्या करता है, पिक्चर की साइज को उतना स्ट्रेच कर देता है जितना साइज हमारा फॉर्म control होता है। जितना फॉर्म का विड्थ और हाइट होगा उसी हाइट का हमारा पिक्चर का हाइट और विड्थ को स्ट्रेच कर देता है।
स्ट्रेच प्रॉपर्टीज़ को समझने के लिए, स्ट्रेच मोड को समझने के लिए मैं एक दूसरी पिक्चर ऐड करता हूँ और उसके बाद देख ये आपको और अच्छे से समझ में आएगा। इसको मैं पहले जैसा कर देता हूँ इस तरह से और एक दूसरी पिक्चर मैं ऐड करता हूँ। इस पिक्चर की साइज़ हमारे फॉर्म की साइज़ से बहुत बड़ी है, ठीक है। तो ये पिक्चर जो है पूरी तरह से हमारे फॉर्म में दिखाई नहीं पड़ता है, इसका कुछ पार्ट ही हमको दिखाई पड़ता है। ये देखिए, मैं चाहता हूँ कि ये पूरी पिक्चर मेरे फॉर्म की हाइट और विड्थ के हिसाब से सेट हो जाए। ये पिक्चर यदि बहुत बड़ी है तो ये छोटी हो जाए और छोटी होकर के मेरे फॉर्म के हाइट और विड्थ के अकॉर्डिंग सेट हो जाए। तो इसको कैसे करेंगे, तो यहाँ पर स्ट्रेच मोड को यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। यहाँ पर आएंगे और ये स्ट्रेच मोड यहाँ से हम सेलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से ये जो पिक्चर थी बहुत बड़ी थी, फॉर्म पे हमारी पूरी तरह से सेट नहीं हो पा रही थी। जैसे ही मैंने स्ट्रेच प्रॉपर्टी को, स्ट्रेच मोड को ऑन किया, ये बड़ी वाली पिक्चर छोटी होकर के मेरे फॉर्म के साइज में आकर के सेट हो। तो ये थे हमारे फॉर्म कंट्रोल्स के मुख्य मुख्य प्रॉपर्टीज़ जिनकी हमको ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। और जैसे जैसे हम एप्लीकेशंस बनाते जाएंगे, अपने जो नेक्स्ट प्रोजेक्ट्स में मैं फॉर्म इस्तेमाल करते जाऊंगा, इन प्रॉपर्टीज़ को कैसे यूज़ करते हैं डिज़ाइन टाइम पर और आ, हमारे रन टाइम पर, उसको मैं आपको एक्सप्लेन करते जाऊंगा, ठीक है। अब देखते हैं फॉर्म control के मुख्य मुख्य इवेंट्स कौन से हैं। इवेंट्स को देखने के लिए आप फॉर्म पर डबल क्लिक करेंगे या फॉर्म पर जो भी कंट्रोल्स बने हुए हैं उस पर किसी पर भी आपको डबल क्लिक करना है। मैं फॉर्म पर ही डबल क्लिक करता हूं तो ये मेरा यहाँ पर कोड विंडो ओपन हो जाता है। जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ यहाँ पर देखिए ये userform लिखा हुआ है और यहाँ पर उसके इवेंट्स का नाम लिखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर इवेंट जो है मैं चेंज कहाँ से करूँगा, जैसे अभी बाय डिफ़ॉल्ट क्लिक इवेंट आया है, मैं इसको चेंज कर सकता हूँ। यहाँ पर एक ड्रॉप डाउन मेनू होता है, यहाँ से मैं इसको चेंज कर सकता हूँ। यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे तो ये सारे इवेंट्स को यहाँ से जो भी आपने कंट्रोल्स सेलेक्ट किया हुआ है, यहाँ पे जैसे userform सेलेक्ट है और userform में जितने भी कंट्रोल्स बने हुए हैं उन सब के नाम यहाँ पर आपको दिखाई पड़ते हैं। तो यहाँ से जो भी control आप सेलेक्ट करेंगे, जो भी control सेलेक्ट करेंगे उसका जो इवेंट है आपको राइट साइड में जो यहाँ पर ड्रॉप डाउन दिख रहा है उस पर आपको दिखाई पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं सेलेक्ट करता हूँ userform को, ये मैंने userform सेलेक्ट किया तो userform के सारे इवेंट्स मेरे को यहाँ पर दिखाई पड़ते हैं। इसके मुख्य मुख्य इवेंट्स पहला है क्लिक इवेंट। तो क्लिक इवेंट पर जब आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर क्लिक इवेंट में आप आ जाते हैं। यहाँ पर जो भी लिखेंगे वो उसको क्लिक करने से एग्जीक्यूट होगा, ठीक है। इवेंट हैंडलर मैंने अपने पिछले वीडियोस में आपको एक्सप्लेन किया हुआ है, यदि आपने वो वीडियो मेरा नहीं देखा तो ज़रूर देखिएगा। इवेंट क्या होते हैं, इवेंट हैंडलर क्या होते हैं, ठीक है। ये यहाँ पर एक जो सब रूटीन बना हुआ है ये इवेंट हैंडलर कहलाता है। इस इवेंट हैंडलर का नाम, तो यहाँ पर control का नाम और यहाँ पर इवेंट का नाम, दोनों मिला करके इवेंट हैंडलर का नाम बनाते हैं। और जब भी ये इवेंट ट्रिगर होगा, यानी इस फॉर्म में जब भी क्लिक किया जाएगा, यहाँ पर जो भी कोड लिखूंगा ये प्राइवेट सब और एंड सब के बीच में जितने भी कोड मैं लिखूंगा, जितने लाइंस के मैं कोड लिखूंगा, वो सारे लाइंस यहाँ पर userform में क्लिक करने से एग्जीक्यूट हो जाएंगे। आपको एग्जाम्पल के तौर पर मैं यहाँ पर एक एमएसजी बॉक्स बना के बता देता हूँ। यहाँ पर एक मैसेज डिस्प्ले होगा हेलो, ठीक है। जब भी फॉर्म को हम क्लिक करेंगे ये मैसेज डिस्प्ले होगा। तो मैं फॉर्म को रन करके आपको दिखाता हूँ। ये रन बटन पर मैंने क्लिक किया, ठीक है। अब यहाँ पर फॉर्म में मैं कहीं भी क्लिक करूँगा वो मैसेज बॉक्स यहाँ पर आपको दिखाई पड़ता है, ये देखिए, ठीक है। कहीं भी फॉर्म में क्लिक करूँगा ये आपको दिखाई पड़ता है। तो ये होता है उसका क्लिक इवेंट। इति, इसी तरह से एक और इवेंट होता है जिसका नाम है double click event. Double click event double click करने से ट्रिगर होता है। जैसे कि यहाँ पर ये आप देख पा रहे हैं डबल क्लिक, मैं आ, सिंगल क्लिक को इसको हटा देता हूँ यहाँ से और डबल क्लिक पर मैं कोडिंग करता हूँ। ये देखिए, तो यहाँ पर डबल क्लिक करने से ये मैसेज डिस्प्ले होगा, hello I am userform, ठीक है। तो यहाँ पर ये मैसेज डिस्प्ले होगा डबल क्लिक करने से, सिंगल क्लिक करने से नहीं होगा, डबल क्लिक करने से होगा। तो इसको मैं फिर से रन करता हूँ, ये देखिए रन हो गया। इसमें मैं सिंगल क्लिक करूँगा, मैं सिंगल क्लिक कर रहा हूँ, यहाँ पर देखिए फॉर्म में कोई मैसेज डिस्प्ले नहीं हो रहा है, लेकिन जैसे ही मैं डबल क्लिक करूँगा वो मैसेज यहाँ पर डिस्प्ले होगा, ये देखिए, ठीक है। ये मैं फॉर्म पर कहीं भी डबल क्लिक किया, ये मैसेज डिस्प्ले हुआ, ठीक है। तो ये होता है डबल क्लिक इवेंट। अब देखते हैं इसकी दूसरी सबसे इम्पोर्टेंट इवेंट, वो है इनिशियलाइज इवेंट, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पर जैसे ही क्लिक करता हूँ यहाँ पर सारे इवेंट्स डिस्प्ले होते हैं और यहाँ से मैं जो सबसे इम्पॉर्टेंट और यूज़फुल जो इवेंट है फॉर्म control की वो है इनिशियलाइज इवेंट, इसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। ठीक है, इनिशियलाइज इवेंट क्या होता है, तो जैसे ही फॉर्म इनिशियलाइज होता है यानी फर्स्ट टाइम ये लोड होता है स्क्रीन पर, तो इस ये एग्जीक्यूट होता है, ये ट्रिगर्ड होता है, ये इवेंट ट्रिगर्ड होता है इनिशियलाइज इवेंट। ठीक है, और यहाँ पर जो भी लिखेंगे वो एग्जीक्यूट होगा। ठीक है, फर्स्ट टाइम जब स्क्रीन पर अपलोड होगा हमारा फॉर्म उसी समय ये इवेंट ट्रिगर होता है। यहाँ पर सबसे पहले मैं एक मैसेज दे देता हूँ, यहाँ पर मैं मैसेज दे देता हूँ वेलकम टू आवर कंपनी, इस तरह से। ठीक है, और, और भी देख लेते हैं और क्या-क्या करना है। इनिशियलाइज जब होगा फॉर्म हमारा तो क्या-क्या करना है यहाँ से हम सेट कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर सपोज मैं ये जो कमांड बटन थ्री है इसका कैप्शन मैं चेंज कर करना चाहता हूँ और इसका कलर, इसका बैकग्राउंड कलर मैं चेंज करना चाहता हूँ। तो इसका नाम है कमांड बटन थ्री। ठीक है, तो इसको मैं यहाँ से सेट कर सकता हूँ। मी, मी क्यों लिखते हैं, क्योंकि userform, जिस userform में आप काम कर रहे हैं उस userform को रिप्रेजेंट करने के लिए आप मी लिखेंगे, उसका नाम नहीं लिखेंगे बल्कि मी लिखेंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे me dot command button three dot caption equal to, यहाँ से जो भी मैं कैप्शन रखना चाहता हूँ वो रख सकता हूँ, और इसका जो बैकग्राउंड कलर है वो मैं चेंज करना चाहता हूँ, बैक कलर इक्वल टू यहाँ पर V B A dot V B, suppose मैं रेड करना चाहता हूँ तो ये रेड, इस तरह से। अब मैं इसको फिर से रन करके आपको दिखाता हूँ। ये मैंने रन बटन प्रेस किया और जैसे ही ये फॉर्म लोड होता है मेमोरी में स्क्रीन पर, तो मैंने क्या दिया हुआ है, सबसे पहले एक मैसेज आना चाहिए। ठीक है, तो फॉर्म के इनिशलाइज होते ही ये मैसेज आ गया वेलकम टू आवर कंपनी. इसके बाद वो फॉर्म डिस्प्ले होगा। ये देखिए फॉर्म डिस्प्ले हुआ और फॉर्म डिस्प्ले होने के बाद मैंने इस बटन में क्या लिखा था, क्लिक मी, ये देखिए क्लिक मी आ गया। ठीक है, और इसका बैकग्राउंड कलर मैंने क्या सेट किया था, रेड। यानी कि फॉर्म लोड होते ही, मेमोरी पर लोड होते ही, स्क्रीन पर अपलोड होते ही हमको क्या करना है, वो इनिशलाइज इवेंट में हमको लिखना होता है।
तो ये थे कुछ मुख्य मुख्य इवेंट्स। अब मैं इसके मेथड्स के बारे में बात करूंगा, ठीक है। तो फॉर्म का मेथड देखने के लिए हमको कोडिंग करनी पड़ेगी। तो मैं एक और यहाँ पर फॉर्म इंसर्ट कर लेता हूँ। ये मैंने एक और userform इंसर्ट कर लिया। इसका नाम मैं चेंज कर देता हूँ यू एफ फॉर्म टू। ये मेरा दूसरा फॉर्म है, ठीक है। और यहाँ पर मैं आपको समझाता हूँ फॉर्म के मुख्य मुख्य कौन कौन से इवेंट्स होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्लिक इवेंट पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर जो फॉर्म का एक बहुत ही महत्वपूर्ण मेथड होता है वो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। तो मी डॉट हाइड ये क्या करता है, ये किसी भी userform को हाइड करने का काम करता है। यहाँ पर मैंने मी लिखा, मी का मतलब है मैं जिस userform पे यहाँ पर सॉरी ये डबल क्लिक पर मैं लिख रहा हूँ, इसको मैं सिंगल क्लिक में ले चलता हूँ। ये सिंगल क्लिक है, आपको सही इवेंट्स पर इसको लिखना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं इसको लिख देता हूँ मी डॉट शो एंड यहाँ पर मैं क्या करना चाहता हूँ, U F form two dot show, जो मेरा दूसरा फॉर्म है उसको मैं शो करना चाहता हूँ। तो यहाँ पर जैसे ही मैं इस फॉर्म में क्लिक करूँगा तो जिस फॉर्म में मैं क्लिक कर रहा हूँ यानी कि फॉर्म वन पर मैं क्लिक कर रहा हूँ तो वो हाइड हो जाएगा और सॉरी ये यहाँ पर शो नहीं रहेगा, ये हाइड हो जाएगा, डॉट हाइड, ये हाइड मेथड यहाँ पे कॉल किया जा रहा है, ठीक है, फॉर्म को हाइड करने के लिए। और उसके बाद जो दूसरा वाला फॉर्म है वो शो हो जाएगा। तो ये शो मेथड है और ये हाइड मेथड मेथड है। userform के ये दो सबसे महत्वपूर्ण मेथड हैं, एक हाइड और एक शो। हाइड फॉर्म को हाइड करने के लिए, छुपाने के लिए, और शो फॉर्म को शो करने के लिए, ठीक है। और ये मैं दूसरे फॉर्म पर सेम चीज़ मैं यहाँ पर दूसरे फॉर्म में भी कर देता हूँ। ये मेरा दूसरा फॉर्म है और इसके क्लिक इवेंट में मैं कर देता हूँ, जब इस पर क्लिक हो तो मी डॉट हाइड हाइड हो जाए और यू एफ फॉर्म वन पहला वाला फॉर्म मेरा क्या हो जाए, शो हो जाए, ठीक है। अब मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ, इसको मैं रन करता हूँ। ये मैंने रन किया, रन करने के बाद देखिए यहाँ पर जो इनिशलाइज इवेंट है वो काम किया, मैसेज आया सबसे पहले, और इसके बाद ये यहाँ पर डिस्प्ले हो गया और यहाँ पर जैसे ही मैं क्लिक करूँगा ये फॉर्म हाइड हो जाएगी और दूसरा वाला फॉर्म हमारा शो होने लगेगा। ये देखिए ये दूसरा फॉर्म शो होने लगा। इस पर मैं क्लिक करूँगा तो पहला वाला फॉर्म फिर से शो हो जाएगा। ठीक है, इस तरह से। तो ये फॉर्म का सबसे खास, सबसे इम्पोर्टेंट दो मेथड है। पहला है हाइड मेथड और दूसरा है शो मेथड। फॉर्म को हाइड करने के लिए और फॉर्म को शो करने के लिए। ठीक है, तो ओके फ्रेंड्स, ये मैंने फॉर्म कंट्रोल्स को पूरी तरह से डिस्क्राइब किया, पूरी तरह से एक्सप्लेन किया। उस फॉर्म control होता क्या है, उसके मुख्य मुख्य प्रॉपर्टीज़ कौन कौन से होते हैं, उसके मुख्य इवेंट्स कौन कौन से हैं और उसके मुख्य मेथड्स कौन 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 से हैं। ठीक है, फॉर्म के बारे में मैं अगला जो भी वीडियोस आते जाएगा, जो इम्पोर्टेंट चीज़ होंगी उनको मैं और डिस्कस करते जाऊंगा। तो बने रहिएगा मेरे इस vba सीरीज़ पर, vba tutorials की जो सीरीज़ चल रही है उस पर जो नेक्स्ट वीडियोस आएंगे उस पर उसको ज़रूर देखिएगा। आपको बहुत नॉलेज मिलेगा और बहुत यूज़फुल वीडियोस मैं आपके लिए लेकर के आऊँगा। ये वीडियो यदि आपको अच्छा लगा तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। चैनल पर यदि नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो मिलते हैं इसी तरह के किसी नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching, thank you very much.